करें पिष्ट इंहें में डिए क्षाने कि शोश्य दुद्धिक शुक्र साथ कि में अधिर हुआ के व्हर्यें हें वह वाद़ शुक्त में नेस्ट पार थे लिए के उस सब तो ना इसंप्ल शुक्ष़ के सब्लारि भाद है minus pi by 2, 0, pi by 2, pi and 3 pi by 2, हमने इस ट्रैफ से graph draw कर लिया, अब पर pi by 2 होता है यहां होता है minus pi by 2, ठीक है, जब 10 का graph आप draw करते हैं, 10 का graph कुछ इस ट्रैफ से आप draw करते है, यहां पर आपको space देना पड़ता है, क्योंकि pi by 2 पर exist नहीं करता है, हो minus pi by 2 पर लिया, ठीक है, similarly है, ठीक है, ठीक है, तो इकर इस ट्रैफ से आपको graph पता हो गया, तो graph में आप एक चीज तो समझ में आती है, कि pi by 2 का अगर देखा रहे है, तो pi by 2 पर यह graph exist नहीं करेगा, मतलब इस पर का dy by dx, pi by 2 पर नहीं हो सकता है, ठीक है, मतलब सिधा सा है कि dy by dx of not exist at pi by 2, at pi by 2, ठीक है, बात सुझाए, pi by 2 पर यह exist नहीं करेगा, क्यों pi by 2 पर यह continuous नहीं है, इसलिए differentiable भी नहीं हो सकता, अब बात करते हैं इसके beyond की, तो बात किया है कि minus pi by 2 से plus pi by 2 तक क्या होगा, तो minus pi by 2 से plus pi by 2 तक y is equal to x होता है, और in this case इसकी वैदर होती है, dy by dx is equal to 1 होती है, ठीक है, इसके बात बात हैं, तो इस case में y is equal to जो होता है, यह pi इता जाए होता, minus pi पर cut करेगा, मतलब यह होगा, x minus pi, और in this case also dy by dx is equal to 1 आएगा, ठीक है, तो मतलब यह है कि 10 inverse of 10x का differentiation always be equal to 1, except जब आपके पास x के वाद हो, 3 pi by 2 ना हो, इस सभी cases के वादे में अगर बात करें, तो इसका differentiation always be 1 हो, ठीक है, आप हमों बात करेंगे, इसके 10 inverse 2x के वादे में और 10 inverse 3x के वादे में, ठीक है, चलिए तीस से आप, next question के वादे में बात करें तो आप हमों, जाए हो, find dy by dx, and f y is equal to 10 inverse of 2x upon 1 minus x square दिया गया है, चलिए तो इसको हमों रिप्लेस्मेंट, तो इसके 10s की रिप्लेस क्या कर सकते हैं, तो simple सा case है कि अगर हम x की जगर पे 10 theta रिप्लेस कर ले, x जगर 10 theta रिप्लेस कर लें, तो वादे में क्या हो जाएगे, y is equal to 10 inverse of 2 10 theta divided by 1 minus 10 square theta, और यह जो वादे में होती, यह वादे में होती 10 2 theta की, 10 inverse of 10 2 theta हो गया, अब यह समझना है कि इसके दिए हमनों को, conditions के वादे बात करने हैं, कि conditions क्या क्या हो सकती है, चले इसके इसके स्टार्ट रोते हैं, तो पैदे हमनों की काम करते हैं, कि 10 inverse of 10x के graph डाव कर लेते हैं, 0 pi by 2, pi c pi by 2, minus pi by 2, minus pi n minus c pi by 2, ठीक है? अब y is equal to pi by 2 है, और here, y is equal to minus pi by 2, ठीक है? चले इसके ठंगम बात करने, 10x एग्राफ के लिए, 10x एग्राफ होता है, ठीक है? इसके ठेप आफ, y is equal to 10 inverse of 10x एग्राफ है, ठीक है? 10 inverse of 10x एग्राफ है, कुछ इस्टेप्स डाव करती हैं हमने? और, ठीक है? इस्टेट राइन होती है, ठीक है? तो आप बात आ लिए, कि हमें इस ग्राफ जो डाव करना, ठीक होता है, तो ग्राफ के साथ तक कंप्रेस हो जाता है, तो कंप्रेस करना है, तो जो गाई दू के बीच में है, जो से πाई बात टू है तो यह भाई बात फोर हो जाएगी, और यह मैनस पाई बात टू हो जाएगी, चैनल इसको डाव करते हैं, इस टैब आप गाई हाफ हो गे बात ठीक है, अब यह कंडिशन देखिए, यह थी पाई बात टू है, और 0, 63, pi by 2 है, तो यह point जो होगा, वो इसका half होगा, ठीक है, यहाँ पर जाएगा, और यह जो बैद दो है, यह point है, pi by 2 हो तो यह जाएगा, pi by 4 पर, तो यह ग्राफ आप कुछ ऐसा जाएगा, ठीक है, तो अब आपको क्या करना है, इसको कुछ इस्टैट्ट डॉप कर तो यह, ग्राफ है, यह है 10 inverse, 10 to x ग्राफ है, अब इसकी बॉर्डरी डेवलप कर लेते हैं, इसकी बॉर्डरी क्या हो सकती है, तो यह जो point है, यह point है, pi by 4 का case, pi by 4, यह point होगा, minus pi by 4 का, ठीक है, अब इस point के बारे मंगर बात करें, तो इस point इस 3 pi by 4, pi by 2 के बाद, यह 3 pi by 4 होगया, ठीक है, तो अब इसकी बॉर्डरी को समझेगा, कि इन जितने भी ग्राफ के बारे मं बात हो रही है, इस सारे ग्राफ जो डिफाइड हो रहे है, उन सब का slope जो होगा, तेकि 2 टाइमस होगा, तो यह line के इसी हो जाए कि y is equal to 2x हो जाएगी, तो y is equal to क्या होना चाहिए, यह y is equal to 3 कहां कट करेगा, यह pi by 4 pi पर कट करेगा, तो minus pi minus, sorry, plus 2x, minus pi plus 2x हो जाएगा, ठीक है, आप अगर check करना चाहिए, तो check करनेजे कि अगर x के लुग pi by 2 है, तो value क्या हो जाए कि y की value 0 हो जाएगी, इस point से pass होना बिटा, ठीक है, अगर हम इस line के बारे हम बात करना चाहिए, तो यह line क्या होगी, y is equal to 2 होगा, यह कहां कट करेगा, यह कट करेगा उपर pi पर, यह हो यह pi plus 2x हो जाएगा, ठीक है, pi plus 2x हो जाएगा, मतलब यहाँ पर जो हम बात करें कि x section में है क्या, x सम्म्नल में क्या दिया आएगा, यहाँ पर ज करता है, तो हमाँ पर जो equations बनती है, equations क्या बनती है, यहाँ पर हम बात है कि y is equal to pi plus 2, x की जिए हम क्या देख सकतने हैं, ध्यान देखिए कर, theta और x interchange हो रहे है, यहाँ पर हमने graph किसका draw किया है, 10x का draw किया है, 10x का, तो यहाँ पर x की जिए आएगा, 2 10 inverse of x आएगा, ठीक है दूसरा case, y is equal to 2x है, तो 2 10 inverse of x आएगा, थर्ड केस, y is equal to minus pi plus 2 10 inverse of x आएगा, अब conditions क्या क्या है, ध्यास रखिएगा, conditions है, minus pi by 4 से plus pi by 4 की बीज की बात हो रही है, तो यह graph, this work, minus pi by 4 से plus pi by 4, अब सोचिए गा, minus pi by 4 से plus pi by 4, हमने theta के बाइदे पूट किये है, theta minus pi by 4 से plus pi by 4, तो x क्या होगा, minus one से plus one, तो यहां पर x बिलाउंग करेगा, minus one to plus one, x क्या होगा, minus one to plus one, अब बात करते हैं अगर हम यहां से, one से बड़े के बाभरे मैं बात करते हैं, one से greater के बात करते हैं, तो graph ये है, minus pi plus 2x, तो when x greater in one कर सकते हैं भी 시작, इसको क्या कर सकते हैं लेकिन समझेगा क्मप्रेट के लिए ग्राफ नहीं होगा क्योंकि पाई चेंज होंगे यहां पाई होगा यहां टू पाई होगा चीज़ें चेंज होती जाहेंगी लेकिन हमें काम करते हैं इसकी डफिट कर देते हैं इसको रहते हैं क्या कर देते हैं माइनस थ्रीपाई प्रट इसको हुग और ग्राफ मतलब यह हो गया कि वन से बड़ा है तो यहां तक है 3 π 4 तक है तो theta के उदू रहे हैं तो graph यह आँ रहा है अब अगर बात किए डाइ CR gotta देखे तो इसका डिय उिफासी के आना चाहिए इसका दिय उक्राइब वाइ डी उफान प्लस अस्क्राइब इसका भी graph आ कैसे तो y इकोल वाइगा तो दिवाई बाइगा तो अपाद वन प्लस एक्सक्वाइब और थोर्ट केस के वाले बात की जाए तो डिवाई पाद एक्सक्वाइगा तो केसे सभी में सेम है ठीक है डिफरेंसेशन सब का क्या रहा है सेम आधा क्योंकि सबके स्लोप सेम है इसलिए दिफरेंसेशन इसका सेम रहा है लिकिन सबकी अलग अलग है लिविट सबकी अलग ठीक है तो हमारे पास केसे क्या बन गया है फर्स्ट के समार पास किया आगया कि जब एक्स की वैद्विलाउंट करी मांनुस वां से प्लस बन सेकेंड केसा आया एक्स वेल बिदेन थार्ड केस आगया एक्स लेश्टेल वन सब्सक्राइब अब इन तीरों केसे को देखल के अगर क्राफ नहीं है हम कैसे टैकर करेंगे उसके बारे इम डिस्कॉस कर लेते हैं ठीक है ओके इसको देखल कर देते हैं हाँ च्यांद हो पश्च तीर केस हैं एकस बिलांग तो प्लॉस ने किस से ने ब्लाइं टो फाल्स ने हो वहले है एकस की विलॉगक धी बिलॉग कर दी न से माईनस न के बीच में एकस के लोगों में कहीं दी अ нач minus 1, so theta, इस छिपför्ट होगा, pi by 4 से minus pi by 4 के बीच में, ठेके, theta, लेकर मैं चाहिए किया, 2 theta चाहिए, मतलब यह होगा, 2 theta, कले यह दो होगी, pi by 2, minus pi by 2 होगे, ठेके, minus pi by 2 से plus pi by 2, आप समझेगा, कि हम तों के पास graph जो होता है, commonly, जो 10 इनवा से ग्राफ होता है उसकी रिक्वार्मेंट होगी हमें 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 इसे ड्रॉ कर लिया जीडो πाइग 2 पाइग 3 पाइग 2 यहोगा मैनस पाइग 2 पाइग 2 टीटा है एक तहल्ड हाँ जाहर कर दाल मैनस पाइग 2 से प्लस पाइग 2 की ze मतला हमाइस condition यह है, मानिस πाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइब इसके बात हो रही है, in this case, in this case, y is equal to x, y is equal to x, बात है, simple case ही है, कि y is equal to, in this case, 10 inverse of 10, 2 theta, is written as y is equal to 2 theta, miss y is equal to theta, theta क्या होट है है, theta है, 10 inverse x है, तो y is equal to 2 times 10 inverse of x, और in this case, dy by dx की वैज़े होगी, 2 upon 1 plus x square, simple, बात सही मागई होगी, ठीक है, चलिए, अब बात करते हैं, second part के बादे में, तो आपको इस जी समझ मैज़ा ही साल चीज़े है, second part, this one, second part जो है, miss x की वैज़े, जो है, वो greater than 1 है, x की आए, 1 से बड़ा है, तो अब आपको पता है कि x के लिए 1 से बढ़ी है, तो इन्फायनाइट से छोटी होगी, यह लिमिक तो आपको अपको आपको आपको और पता होती है, ठीक है, तो कि हम बात करें, x के आए 10 theta, 1 से बड़ा, इन फाइनाइट से छोटा, मतलब यह pi by 2 से छोटा, ठीक है, और theta, और यहाँ पर क्या होगा, pi by 4 होगा, और condition वाए पास क्या होगा, 2 theta की है, तो 2 theta की पाइदे जो होगी, वो pi by 2 से लेकर के, pi की बीच में होगी, हमने inequality को अधे जब दिया, ठीक है, तो pi by 2 से pi की बीच में, आप समझेगा, pi by 2 से pi की बीच में हमापस line यह, this line, pi by 2 से, pi के बीच में line होगा पस क्या है, this one, यहाँ तक की condition है, ठीक, अब अगर ऐसी condition के बादे में बात की जाए, तो यह line क्या हो सकते है, यह line होगी, while j equal to, यह कट कहां के माइनस pi पर, तो माइनस pi प्लस x होगी, माइनस pi प्लस x होगी, इसका मतलब यह है, कि हम अगर इस ग्राफ के बादे में बात करें, यह ग्राफ होगा, y is equal to 10 inverse of 10 minus pi plus 2 theta, minus pi plus 2 theta होगा, in this case, y is equal to j minus pi plus 2 theta, 2 theta का मतलब 2 10 inverse of x, यह case locked, minus pi plus 2 theta of x, means इसका dy by अगर dx आप निकालते हैं, तो value तो अभी भी वही निकलेगी, लेकिन function change हो गया है, ध्यान रखेगा, minus pi plus 2 theta of x आगया, so dy by dx is equal to upon 1 plus x square होगा, यह बात समझ में आगी, ठीक है, अब बात करते हैं, तो यह second condition थी, अब बात करते हैं, third condition के बादे में, अब third condition, third condition, when x less than minus 1, less than minus 1, तो आपको 10 का case पाता है, minus infinite तक जाएगा, तो यहाँ पर 10 theta minus 1 से लेकर minus infinity, so theta क्यों एदू कहाँ रहें करें, minus pi by 2 से लेकर के, minus pi by 4 के वाले बात करते हैं, ठीक है, हमारे requirement क्या वटा, 2 theta की है, 2 theta की वाले क्या हो भी, minus pi by 2 से लेकर के, minus pi की बीच में, ठीक है, चलिए, तो minus pi by 2 से minus pi की बीच की बात अगर हो रही है, तो आप कुछ ऐसा जाए वटा, this one, this limit, इसके बात होगी है, और यह जो line है, यह line अगर अब बढ़ा दे, यह line कहाँ कट करेंगी उटाब, pi पे कट करेंगी, कहाँ कट करेंगी, minus pi और यहाँ पे plus pi, कट करेंगी, ठीक है, तो यह line होगी, यह line होगी, y is equal to pi plus x होगी, क्या होगी? तो हमको यहां पे विजिए होते हैं यह कोड़ों होगा 10 और साउ तेस्थ तेटा तेटा तो थीटा की जागव एगी पाइप लस्ट टो थीटा एगी किने तो एक तो जाया ये तो आपको पास जाएगा डी वाय देखा चैनल जेंदे वार। तो सिंप्री सारी चीज़ेश क्लियर हो चुकी होंगी कि कंडिशन कहां से कहां तक के बीच में लाइक कर रही है ओके कंडिशन के बारे में डिसकर्स कर गया है चलिए तो पहला काम तो यह है कि 10 इंवर्स के साथ जो ड्रेकेट के अंदर बना हुआ हो एक प्टिकलर फॉर्मेट है 3x के लिए 10 थीटा सुब्सिट्यूट करें तो 3 10 थीटा माइनस 10 क्यूब थीटा की वाजू होती है अब हमें क्या करना है कि इनकी कंडिशन क्या क्या निकल सकती क्या क्या बॉंडरी हो सकती उसके बारे हम लोग डिसकूस कर रहते हैं तो परिशी तो आपको इधियार रखना है कि 10 इंवर्स आप 3x का ग्राफ करना है क्या डाव करना है एक्स का ग्राफ डाव करना है थी एक्स का तो आपको बाद में कि 10 इंवर्स आप 10 एक्स आग्राफ करेंसे डाव करना है आक्स Klotter क्सित्त करना है एक्सित्त करना है एक्सप्रस करना है क्सित्त को पर्सप्रान स्लचति तो 1 से नगैक्सीं आपको भाका लोगएक्स अब बात यह ओदी के चल्ब में डॉक्रिस का करना है 3x का करना है इसे करना है 3x करना है 3x ग्राफ करता है तो यह पाई भाई 2 है वो आप पाई पाई 6 पे जाएगा 3x मतलब बहुत क्या है कि πाई बाई 6 पे ब्रेख हो जाएगा इधर भी क्या होगा माइनस पाई बाई 6 मतलब जो ग्राफ बन रहा था वो आप कुछ ऐसा बढ़ेगा इस पॉइंट टू इस पॉइंट ठीक है ध्याज देखिएगा यह से ग्राफ होगा अब बात करेंगे कि यह 3 πाई बाई 2 पे था तो अब यह पॉइंट कहा जाना चाहिए यह पाई बाई 2 पे आना चाहिए अगर है आप इसके बादे में बात करें कि यह जब पॉइंट बाई अ चाहिए तो पॉइंट कहा आना चाहिए ठीक है, कहाना चाहिए, इधा कहीं आना चाहिए, और ये point जाएगा, this step, इसका third part, 3 pi बाइटो की जगा, minus pi बाइटो, ठीक है, मतलब graph जो हो रहा है, वो कुछ steps जा रहे हैं, ये conditions हैं इसकी, लेकिन इसमें एक चीज़ अच्छी है, कि इन सभी के slopes जो है, सभी के slopes क्या है, ये सभी lines कैसी होंगी, parallel होंगी, और सभी के slopes एक पर होंगी, मतलब सबका differentiation तो same आना चाहिए, ठीक है, लेकिन conditions क्या क्या हो सकते हैं, उसके बादें बात करते हैं, तो conditions लेख लीजी, ये pi बाइ 6 है, ठीक है, अब समझेगा, कि जब theta के value minus pi by 6 से plus pi by 6 है, theta क्या है, minus pi by 6 से plus pi by 6 है, तो x क्या होगा, x क्या होगा, तो पहली condition ये, कि जब theta belong करा है minus pi by 6 से plus pi by 6, then x belongs to, minus pi by 6 के लिए बाट होगा minus का 1 by root 3, और plus pi by 6 के लिए होगा 1 by root 3, ठीक है, और in this case this line is equal to y is equal to three types of x or three types of theta sorry kya kya सकते theta लिखे चले theta लिखे लिखे y is equal to three theta हो जाएगा मतलब है कि y की value इस case में three theta होगी और theta की value है 10 inverse of x है in this case minus 5 by 6 से plus 5 by 6 के वाले बात कर रहे हैं second case के बारे बात कर लेते हैं क्योंका theta की value जो belong कर रही है minus 5 by 2 से minus 5 by 6 उस case में जो x होगा x belong करेगा x करेगा होगा minus infinite मतलब minus infinite से minus 1 by root 3 होगा या minus 1 by root 3 से less के बारे बात कर रहे हैं तो इस graph के बारे बात कर लेते हैं यह graph आगे चलके कहां कटके रहे हैं यह graph कटके रहे हैं पाइपर कहां कटके रहे हैं ठीक है समझते थोड़ा तो यह line क्या जाने चाहिए यह line देखीगा इस line क्या लिखेंगे y is equal to 3x तो है ही उपर कहां कटके रहे होगा हम दों लिखेंगे क्या 3 theta लिखेंगे समझेगा y is equal to क्या लिखेंगे 3 theta तो हो गए क्योंकि slope उसका वही है 3 theta फॉइंट कहां कटकर रहा होगा यह point का से पास हो रहा है यह point पास हो रहा है सब्सक्राइब करें तो थे कट जाएगा माइनस पाइब कैसे लाउट गाव सेटिस्फाइब कर जाएगा यह तो ध्यास रेखें अगर एक्स के यहां लाइक लेगी तो वाइड होगा माइनस पाइब को सब्सक्राइब कर दखनें अनुसरी डी motivate यह जाएगा अलुट गौन जाएगार ऑगिलग क्वा थेटा वाधे चलीिंग। when theta belongs to theta belongs to pi by 6 to pi by 2 pi by 6 to pi by 2 so x belongs to 1 by root 3 से लेकर के infinity होगा और in this case y is equal to होना चाहिए minus pi plus 3 theta एक जगा 10 inverse of x होगा इस सारे cases देख निए ध्यार से कि पहला हमने क्या किया minus pi by 2 से minus pi by 6 ले आए उस case के बारे बात की minus pi by 6 से plus pi by 6 की case के बारे बात की और plus pi by 6 लेकर के pi by 2 के बारे बात कर दे shine ठीक है? मतलब इस block के बारे बात की हमने minus pi by 2 से plus pi by 2 की बारे में बात कर देख लिए इस सारी conditions आगे, अगर इन सारी conditions को देखा जाये, तो पहने case अगर diy by dx इसका क्या होगा इस केस के बारे में बात की जाएं इस के बारे में बात की जाएं तो बाते समझ ना आ गए होगी तो कंदिशन सब्सक्राइब निकल यहां से माइरस मन इंफा इंफारे करके आप मारे मरे मालसं इंपर श्री और यहां तो अब जो निकैस ऐसके वारे में वहने श्रीक कंडिशन है इफ x बिलॉंग्स टू-1 बाइड थी तरी थींद थी थे कर दिए जाए तब आप इसको डायरेक्ट कैसे साल करते हैं उसके बादे बात कर देते हैं ठेके चलिए तो इसको इरिज सका देते हैं और वाइक कंडिशन यही है अभी तो देखते हैं क्या है कि माइनस इन 30 से माइनस वाइन रूट 3 की केस में क्या किया जाए तो पैसे चिस्ति यह क्या पास जो केस दिया गया है तो पहला केस कि एकस की वेट जो है माइनस इंफायट से माइनस बाइट से माइनस बाइत थी क्या होगा है तो पर आप यही होगा फ़िए हो गया तो क्यों जाएगी माइनस का सीफ फाइब टूजाएगी अगर आपने थी इंप्रिप्लाइए कि तो सिंपल से आप काम के लिए कि टेन एक्स ग्राफ डौक देते हैं कि इसको हम ने क्या माल दिया है इसको डौक हरे देते इस वन कि अ कि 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 हम दिस अब दूसे जिडू पांट रड़ पाइटू हो गया कि मानशाजा है थी पाइट फाइट आपने थी पाइट दू हो गया है ठीक है यह कर्डिस वोगे अब हम पास कर्डिसुंस देखा जा कि 3-3 लाइ कहाँ करता है, 3-3 लाइ करता हम –3π2 उसलेगे, –5r2 के बीच में, मतला हम इसके बारे में in-lice करना है, कि यह line किया है, थीक है तो simple सी बाद पिखेंग है कि ये angle 45 पीखेंगी होता है अगर आप इसको आगे पढ़ाएंगे तो ये minus pi पर कटके रहे है तो height क्या होगी? इसकी pi की होगी तो इस line अगर बादे में बात लिए तो y is equal to हो जाना चाहिए pi plus pi plus x. x का मतलब क्या होटा? से थीटा हो गया तो पाइपलस से थीटा हो जाएगा थीक है तो सिर्फ काम कर लिए लोग कि y इस एक्वेल करती है y क्वेल है 10 inverse of 10 पाइपलस से थीटा में 10 से 10 किल से लो जाएगा योगा y और dy by dx के लो जाएगी 3 upon 1 plus x square ठीक है तो direct आपने solve कर दिया ओके घ्राफ को देख करके चीज़े समझ बाज आती ही जी अब बात करते हैं next part के बाज़े थी चाहिए next part when x belongs to x belongs to minus 1 by root 6 बेकर के plus 1 by root 6 की पीछी स्क्राइब ना 10 theta is pi by 6 1 by root 3 and minus 1 by root 3 से चली तो theta क्या होगा theta होगा pi by 6 भी तैकर देकर के minus 5 by 6 और 3 theta जो होगा वो होगा pi by 2 से लेकर माइनस पाइभ बाइट्यू होगा मासमने प्रेट नहीं 3data के ओलेड्य आधा प्रेट्यू को कि अवरेटि इसके वाजने बात करने तो माइनस प्लस पाइभ आच्वार के बीच की जो लाइन है धिश्काल यह लाइन 10 C Theta तो बैद दो क्यांकिवाटा 3 Theta आएगा 3 टेक में दू 10 इस आफ X हो गया So dy by dx इस जिब कर्टू हो गया 3 upon 1 plus X square ठीक है तो ये case भी गब्दिट हो गया Last case के वारे में बात कर देते है Last case है Third case when X belongs to 1 by root 3 से लिखर के infinity की बीच में तो 10 Theta Infinity 1 by root 3 So Theta Pi by 2 और इधर Pi by 6 हो जाएगा ठीक है तो Pi by 6 हो जाएगा अच्छा अब एक काम करते हैं वैदो क्या 3 Theta तो 3 Theta करेंगे तो यहां पर क्या हैगा 3 Pi by 2 हो जाएगा और यहां पर वैदो आएगी Pi by 2 3 Multiply ग्राम देख से जब पर क्या Pi by 2 से 3 Pi by 2 This one This line अब इस लाइन के बारे में हम बात करें तो यह लाइन जो है यह नीचे जाखर के यहां कटते देगी Pi पर तो इस लाइन के बात करें यह य इस उकलत होगा यह इस उकलत होगा minus Pi plus 3 Theta minus Pi plus 3 Theta होगा means हमारे पर जो य का case है y इस उकलत हो जाएगा 10 inverse of 10 minus Pi plus 3 Theta ठीके? so y इस उकलत होगा minus Pi plus 3 Theta यह लिखना है तो 3 Theta inverse of X हो गया so dy by dx is equal to आएगा 3 upon 1 plus x squared तो हमेशा इस चीज को ध्यान रखिएगा कि functions तो सबके change हो रहे हैं लेकि सबका derivation जो होता है differentiation जो आ रहा है वो सबके same आरे because आप slope सबका same है ठीके? तिक conditions कहां से किस steps निकलती उसके बारे में बात कर दी और इनके derivation के बारे में बात कर दी ठीके? अब हम लोग randomly questions के बारे में बात करेंगे बात करेंगे? next questions के बारे में कुछ questions हम ले लिख रखे हैं हमें dy by dx find out करना है where y is equal to sin of 2x upon 1 plus x square और conditions आपके पास दे रखे ठीके आपको x के वादो यहां पर ब्रॉंग कर दे ठीके? चल्ब फर्स्ट से start कर देते हम लो first question है y is equal to sin inverse of 2x upon 1 plus x square ठीके? तो simple सी बात है बिटा है यहां पर x को क्या रिप्लेस करेंगे? 10 theta x क्या रिप्लेस होगा? 10 theta रिप्लेस होगा means अगर आपको बात रहे कि अगर x 10 theta हो जाएगा तो y जो कर दोगा sin inverse of 2 10 theta divided by 1 plus 10 square theta और यह जो value होती है इस value को आपके लिखते है? sin inverse of sin 2 theta sin inverse of sin 2 theta चल्यों तो हम यहां पर stop करते है और conditions के बादे हम बात करते हैं first condition जो दिए यह when x lie between minus 1 to plus 1 minus 1 to plus 1 plus 1 के बात की गई है तो जब x की value लाए कर रहे है और x cat 10 theta है 10 theta लाए करेगा 1 to minus 1 ठीक है? मैं इस theta की जो value होगी वह होगी pi by 4 से लेकर के minus pi by 4 के बीच के बीच के conditions 2 theta की है तो 2 theta is lie between pi by 2 to minus pi by 2 ठीक है? और बात यह होड़ी कि sin inverse of sin x से graph के बारे में बात होड़ी plus pi by 2 के बीच में अब देखा जाए sin inverse के graph तो simple सा case होता होटा यह pi by 2 यह राइन लाती है 0 pi by 2 और यह होता है minus pi by 2 मतलब यह लाइन होती है y is equal to x y is equal to x x होता है मतलब यह है कि y is equal to sin inverse of sin 2 theta की जगा है simple 2 theta y is equal to क्या हो जाएगा? x हो जाएगा x is square जाएगा ठीक है? आप बात करें हमनों दूसरे कुशन के बादे में दूसरे condition के बादे में तो next बात करें हमनों b section के बादे में when x lie between 1 to infinity ठीक है? x एड़ा 10 theta infinity 1 so theta pi by 2 2 pi by 4 pi by 4 pi by 2 pi by 2 भी बात हो जीए 2 theta है हमाल पास 2 जीने के बादे और pi by 2 ठीक है? तो 2 theta के case में sin 2 theta का गाल 0 minus pi by 2 plus pi by 2 then इसके बाद आपके पास यह आ जाता है ठीक है? यह होता है pi by 2 और यह होता है pi तो pi by 2 से लिए pi के बीज की बात हो यह थी यह line होगी this line ठीक है? अगर हम इसको आगे बढ़ा देते इस टाइब से इस टाइब से this line equation of the y is equal to graph जो जाद होता यह 45 डीक होता है ध्यान लखेंगे यह क्या होता है? हमें साब 45 है तो 135 होगा तो minus 2x होगा minus यह क्या आता है? y square x हो जाता है x लिख लेते है और कट कहा के देगा तो यह pi पर कटके देगा कहा कटके देगा? pi क्योंकि pi by 2 pi pi minus x यह line क्या होगी? pi minus x के line होगी इसका मतलब यह है to side inverse of side 2x के जाएगा हम क्या लिखेंगे? pi minus 2 theta pi minus 2 theta लिखेंगे यह होगा y so y की जिप्ट को रएगा dy over dx के लिखेंगे minus 2 upon 1 plus x square ठीक है? इसके बादे भी बात होगी? बात समगा दे होगी? अब बात करते हैं next part के बादे में that is our minus infinity to minus 1 चलिए इसको ही जाएगे देखते condition है when x lie between minus infinity to minus 1 के बादे में so 10 theta minus 1 से minus infinity so theta minus pi by 4 से लेकरके minus pi by 2 बात किसके? 2 theta जी तो 2 theta minus pi by 2 से लेकरके यहाँ पर क्या है बाता? minus का pi ठीक है? चलिए तो graph देख लेते here यह point क्या बाता? minus pi होगा यह नहीं रखती कुछ इस ठीक है? minus pi to minus pi by 2 हमें इसके बादे बात कर दी इस line के बादी अब यह line जो होगी यह cut करती है यह pi by 2 होता है? minus pi by 2 होता है यह plus pi by 2 होता है तो यह point क्या होगा? pi by 2 होगा है cut कहा करती? pi पर cut करती? minus pi पर तो इस line के गर equation हम लिखरा चाहते है तो y जिपर लिखते है minus pi minus pi minus 2x sorry 2x भी x लिखते है क्योंकि हम जददी x लिख रहे है तो minus pi minus x लिखते है तो अगर हम बात करें कि यहां पर क्या होना चाहिए तो y is equal to आएगा side inverse of side बताएगे 2 theta गेगा क्या दिखेगे? 2 theta गेगा minus pi minus x जगा 2 theta ठीक है? तो y is equal to हो गया minus pi minus 2 theta और 2 theta गेगे minus pi minus 2 theta गेगे 10 inverse of x हो गया इस सारे फार्मुलेटर दो हो जाने यहां पर ठीक है? अब बात ही होगी dy by dx is equal to minus 2 upon 1 plus x square ठीक है? तो आपको यार करने कि यहां पर जबत नहीं पड़ेगे यहां डाइडेक्ट भी इस टाइब से conditions को निकाल सकते है ठीक है? क्योंकि ध्यान थागी है कि जब x के दो minus 1 theta minus 1 है तो y की वैदे जो होगी minus pi minus 2 10 inverse x है ठीक है? चलिते यह इस फार्मुलेट हो गया पार्ट तो हमने बात करती फर्स्ट कोसिं के वादे में ठीक है? बात करेंगा वाँ सेक्ड कोसिं के वादे में ओके? तो सेक्ड कोसिं लिए गया है x अगर 10 theta replace किया जाए तो यह हो जाएगा कॉज inverse of 1 minus 10 square theta upon 1 plus 10 square theta और यह value होती है कॉज inverse of कॉज 2 theta का होता है किसका होता है? कॉज inverse of कॉज 2 theta का होता है अब बात यह होगी कि 2 theta के case में graph के बादे में कैसे study कर रहे? तो condition सवापस दी होई है first condition दी होई है first condition है x belong कर रहा है 0 से infinite के बीच में x किसके बीच में है? 0 से infinite के बीच में है तो अगर x के बादे 0 से infinite होता है x क्या है? 10 theta है infinite 0 तो theta के बादे 0 से pi by 2 0 से pi by 2 चैथि तो बात ही होगी 2 theta 2 theta के बादे दुआ है वो आई ही pi और यहाँ पर 0 0 से pi के बीच यह बात हो दी है ठीक है? चलिए तो हम पास क्या है? cos 0 सफ cos x से graph के बादे बात कर जते है 0 से pi pi minus pi यह दे टॉब करते है और यहाँ पर ही pi और minus pi minus pi plus pi यह pi होता है यह 0 होता है यह minus pi होता है cos graph के स्टैच जाता है this type of और यह आता है यह होता है cos 2 theta की जाता है आपके लिए हिसीं तरी 2 theta लेखेंगे तो 2 of 10 x का 2 upon 1 plus x स्टैच तो इस condition बहुत simple सी है condition graph region उसके according work कर दिया ठीक है? बात करेंगे अपना second part के बादे में तो second part भी इसी type से कुछ हो जाएगा second part के है b section when x belongs to minus infinity to 0 so 10 theta is like between 0 to minus infinity so theta यहाँ 0 यहाँ पर minus pi by 2 ठीक है? minus infinity to minus pi by 2 so हमें region किसका दिखना है? 2 theta का 2 theta के लिए 0 और यहाँ पर minus pi तो बहुत simple सी के minus pi से लिए 0 की भी इसकी बात लिए so y is equal to के है? minus x y is equal to minus x इसका मतलब सीधास है कि y is equal to है cos inverse of cos 2 theta के जगा हम क्या दिखेंगे? minus 2 theta दिखेंगे और y दिखेंगे minus of 2 theta के जगा 10 inverse of x therefore dy over dx is equal to का minus 2 upon 1 plus x square ठीक है? बास समय में आ गई होगी? चलिए तो इससे आवा complete कर सकते हैं अब बात करें ही question मत third के बादे में question third दिखेंगे y is equal to दिखेंगे 10 inverse of 1 minus का कॉज x divide by sin x and x belongs to minus phi 2 plus 2 ठीक है? simple यहाँ पर तो हमें replace करना भी नहीं direct use कर सकते है तो y की जो गई दिखेंगे 10 inverse of देखते bracket के अंदर क्या होटा? 1 minus का कॉज x होता है 2 sin square x by 2 होता है divide by sin x जे लिख सकते है 2 sin x by 2 into कॉज x by 2 ठीक है? यह होगे 10 inverse 2 cancel out हो सकता है sin square से sin cancel out हो सकता है bracket के अंदर लाएगा 10 x y 2 angle क्या गया होटा? x y 2 आ गया condition क्या है? x क्या भी आ गया? x बिलाउग करना minus phi से लिके plus phi की बीच में x y 2 लाएग करेगा phi by 2 से लिके minus phi by 2 की बीच में इस region में इस region में 10 inverse of 10 x ग्राफ होता है y is equal to x होता है y is equal to x होता है plus phi by 2 और minus phi by 2 इसके बादे हमने लिके बहुत discuss किया हुआ है minus phi by 2 से plus phi by 2 के बीच में y is equal to x होता है इसका मतलब हो गया 10 से 10 cancel out होगा y is equal to x by 2 therefore dy by dx is equal to 1 by 2 ठीक है? बहुत simple सा case हो गया चली तो यह आप इस नहीं handle कर सकते हैं बात करें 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 next question के बादे है that is a question about fourth question about fourth के बादे बात करें जाते है चली fourth है y is equal to 10 inverse of sec x plus 10 x ठीक है? sec x plus 10 x दिया गया है और x के बादे भी इस दी गई है उसको बाद में use करते है पर इसे handle करते है 10 inverse sec की जगर क्या हो सकता है 1 plus 10 की जगर sin x divided by हो जकता है cos x ठीक है? 1 plus sin x upon cos x इसको फ़रा सर्ट करते है 10 inverse 1 plus sin x 1 plus sin x आपको पता होना चाहिए कि यह बाद होती है cos x y 2 plus sin x y 2 का हो सकता है ठीक है? cos x की जो बाद होती ही वह होती है cos x y 2 minus sin x y 2 ठीक है? अब एक काम करते है a इसका मानस भी इसको लगा सकते है तो a मानस भी और a प्लस भी आगा प्लस से प्लस केसर हो सकता है में इसकी करिए से कों दो लिख सकते है 10 inverse of cos x y 2 plus sin x y 2 divided by cos x y 2 minus sin x y 2 ठीक है? यह केस होगी है अब एक काम करें cos x y 2 और कामन निकाल ले 10 inverse तो अगर यहां पर cos x y 2 कामन निकाल तो 1 आएगा प्लस का यहां आगा 10 x y 2 divided by 1 minus 10 x y 2 आएगा और यह जो वाज़ो होती है यह होती 10 inverse of 10 pi by 4 plus x y 2 ठीक है? 10 pi by 4 plus x y 2 का फॉमला होता है अगर यह आपको पता हो गया अब बात आती है कि x से condition action में क्या है ठीक है? अब x आपको दिया गया है minus pi by 2 से लेकर के plus pi by 2 के बीच में ठीक है? तो अगर हम बात करें x by 2 कहा नहीं करेगा? x by 2 नहीं करेगा pi by 4 से लेकर के minus pi by 4 के बीच में angle के? angle है आपके पास pi by 4 plus x by 2 यह वाइद जो लाइख करेगी pi by 4 एट करेजिए वाइद होगी 0 और pi by 4 एट करेजिए pi by 2 के बीच में मतब angle होगा 0 से pi by 2 के बीच में लाइख करेगा तो जिदा से pi by 2 के ग्राफ यह होगा और यह ग्राफ क्या होता? y is equal to x का होता है y is equal to x होता है मतलब 10 होगा 10 होगा 10 होगा और y के बीच में जो आएगी y आएगा y आएगा y आएगा pi by 4 plus x by 2 आएगा miss dy by dx के वज़े होगी 1 by 2 बासन में आदी होगी? ठीक है? तो हमेशा इन्वास के कोशा को differentiate करते से न आप उनकी conditions को हमेशा ध्यान लखेंगे 6 5 6 झाल झाल